Hello guys, welcome back, this is Sakshi. तो आज हम बात करने वाले हैं 2012 में रिलीज हुई एक horror thriller film the last will and testament of Rosalind Leigh की। तो इस मूवी में आज हम बात करने वाले हैं एक माँ रोजालिंड ली की अंतिम इच्छा की, जिसे ऊपर वाले पर बहुत ज्यादा भरोसा है और उनका यकीन था कि मरने के बाद भी एक और दुनिया है, जिसे वो अपने बेटे को भी समझाना चाहती थी, पर इस वजह से उनका बेटा उन्हें अकेला छोड़कर घर से चला गया था। फिल्म की शुरुआत में रोजालिंड हमें और अपने बेटे Leon को अकेलेपन के बारे में बता रही थी, जो कि एक दलदल की तरह होता है और वो उसमें उसके पिता की मौत के बाद से फंसती जा रही थी। पर जब Leon इस दुनिया में आया तो उनके लिए खुशियाँ और जिंदगी फिर दोबारा से लौट आई हो, पर उसके जाने के बाद वो दोबारा अकेली हो गई और वो उससे तभी मिल पाएंगी जब उसे भरोसा होगा कि मरने के बाद भी एक और दुनिया है। उनकी मौत होने के बाद Leon घर में आता है, जहाँ उसे बहुत सारी मूर्तियाँ और जगह जगह पर कुछ अजीब से कोट्स लिखे हुए देखने को मिलते हैं। वो पूरा घर एक्सप्लोर कर रहा था, जहाँ उसे बस चर्च से रिलेटेड सामान मिलते हैं। वो अपनी ब्रोकर बिल के फोन पर एक वॉइस मैसेज छोड़ता है जिसमें Leon ने उसे कॉल करने को बोला था। अब Leon घर की चीजों को देख रहा था तो उसे फ्रिज में भी उसे उसकी माँ की दवाइयाँ मिलती हैं। उसकी माँ की आवाज हमें बता रही थी कि उन्होंने उसका इंतजार बहुत लंबे वक्त तक किया, पर वो नहीं लौटा और ना उसने कोई कॉल किया। ये घर एक पवित्र जगह है और मैं अपना सब कुछ तुम्हारे लिए छोड़कर गई हूँ। सीढ़ियों से होता हुआ Leon अपने बचपन के कमरे में आता है। वहाँ भी बहुत सारी मूर्तियाँ थी और उसके बेड के बगल में लिखा था कि अगर तुम एक चाकू नीचे गिराते हो तो तुमसे मिलने कोई आदमी आएगा, अगर तुम चम्मच गिराते हो तो तुमसे मिलने एक औरत आएगी और अगर तुम फॉक गिराते हो तो तुमसे मिलने ना औरत आएगी ना आदमी। इस घर के साथ लिखी हुई कोट्स भी अजीब ही थे। अपना सामान अनपैक करने के बाद वो वापस नीचे जाता है तो हम उसके कमरे के बगल में एक और कमरा देखते हैं जो कि लॉक था। अब Leon अपनी कार से घर के बाहर चला जाता है कुछ खाने का सामान लाने। उसके जाते ही हम हॉल में किसी को कुछ ढूंढते हुए सुन पाते हैं पर उसे देख नहीं पाते। वहीं सीन कट होकर हमें नेक्स्ट सीन में Leon को घर में कुछ सामान लिए आते हुए दिखाया जाता है और वो अपने ब्रोकर से बात कर रहा था, जिसमें हमें पता चलता है कि Leon ने जो भी पर्सनल सामान को बेचा था उसे उसकी माँ ने खरीदा था और उसके ब्रोकर को ये बात पता थी, पर उसने Leon को इस बारे में कुछ भी नहीं बताया और शायद इसलिए घर आने पर वो कुछ सामानों को देखकर हैरान रह गया था। उसका ब्रोकर उसे एडवाइस देता है कि अगर वो उन सामानों को दोबारा बेचना चाहता है तो वो उसे बताए। इस बार वो उन सामानों को दुगने दाम में बेच देगा, जिससे Leon भी खुश होता है। बात करने के बाद वो किचन में कुछ बनाने की तैयारी करता है तो उसे लिखा दिखता है कि अगर टैप में से पानी टपक रहा हो तो समझो कि तूफान आने वाला है, और सच में टैप में से पानी टपक रहा था जिसे वो बंद कर देता है। अब वो कुछ सामानों को एक बॉक्स में रख रहा था जहां उसे एक न्यूज़पेपर कटिंग मिलती है जिसमें उसके फादर की तस्वीर थी और हम हेडलाइंस को पढ़कर समझ पाते हैं कि वो किसी कल्ट का हिस्सा थे और उन्होंने अपने बिलीफ को बनाए रखने के लिए सुसाइड कर लिया था। ये सब पढ़कर Leon थोड़ा अपसेट होकर अपना बॉक्स उठाकर नीचे बेसमेंट में रखने आता है और वहाँ भी सामान भरे पड़े थे। बेसमेंट में उसे एक पुराने जमाने का टेप रिकॉर्डर और एक मूर्ति मिलती है जो शायद उसकी ही थी। तभी उसे किसी की आवाज सुनाई देती है तो वो ऊपर चेक करने जाता है और अचानक घर की लाइट्स चली जाती हैं। तो वो टॉर्च लेकर पावर सप्लाई का स्विच ढूंढते हुए वहाँ पर आता है और कुछ वो करे उससे पहले ही लाइट्स वापस आ जाती हैं। तो वो चुपचाप सोफे पर सो टीवी ऑन करने की कोशिश करता है, पर टीवी ऑन नहीं होता। उसे वहीं टेबल के नीचे एक मैगजीन मिलती है तो वो उसे उठाकर उसके अंदर की फोटोज और हेडलाइंस को देखने लगता है। उसे उसके अंदर एक पोस्टर भी दिखता है जिसमें एक कम्युनिटी के लोग गॉड्स मैसेंजर्स बताते हैं, जैसे उसके पिता खुद को कहते थे। वो उस पोस्टर पर बने दो आंखों को देख रहा था, तभी अचानक से टीवी पर वीडियो चालू हो जाता है जिससे Leon थोड़ा डर जाता है। वो टीवी के पास जाता है और उस वीडियो में कुछ लोगों को एक बंदा एक मूर्ति के पास कुछ भाषण दे रहा था, जिसे देख Leon बंद करके एक वीसीआर प्लेयर को निकालता है जिस पर बिलीफ लिखा हुआ था। अब Leon खाना बनाकर डाइनिंग टेबल पर आकर एक मैगजीन पढ़ते हुए खाने लगता है। तभी जिस फॉर्क से वो खा रहा था वो नीचे गिर जाता है। फॉर्क को उठाते ही कोई गेट नॉक करता है। गेट खोलने पर Leon को पता चलता है कि वो उसका पड़ोसी है और वो उसकी माँ का दोस्त था। उनकी मौत का दुख जाहिर करने के लिए वो उसके पास आया है, पर Leon उसे घर में नहीं आने देता। तो वो आदमी उसे बताता है कि तुम्हारी माँ तुम्हारी एक गुप्त कम्युनिटी का हिस्सा थी जिसमें हम तुम्हारे ही घर में ईश्वर के फरिश्ते को बुलाते थे। वो उसे एक जानवर से सावधान रहने को बोलता है जो कि जंगल से आता है। Leon उसे इस वार्निंग के लिए thanks बोलता है और वापस जाकर अपना डिनर खत्म करके जूस पीते हुए उस कमरे के पास आकर उसे खोलने की कोशिश करता है। तभी अचानक बहुत तेज बारिश पड़ने लगती है जैसे कोई तूफान आया हो। हम समझ पाते हैं कि वो कोट्स कोई फालतू कोट्स नहीं थे। फिर वो घर की खिड़कियों को बंद करता है तो उसे टीवी पर वही मूर्ति देखने को मिलती है जो उसने बेसमेंट में देखा था। तभी Leon को उसके डॉक्टर का कॉल आता है जिससे वो बताता है कि वो अपनी माँ के घर आया है और उसके साथ कुछ अजीब सी चीजें हो रही हैं, जैसे वो स्टैचू अपने आप टीवी पर आ गई। डॉक्टर उसे समझाती हैं कि वो उस स्टैचू के साथ इमोशनली कनेक्टेड है, इसलिए उसे ऐसा लग रहा होगा कि वो मूर्ति अपने आप टीवी पर आ गई जिसे असलियत में वो खुद लाया होगा। हम उनकी बातों से समझ पाते हैं कि Leon की माँ उसे बचपन में मूर्तियों के पास कैंडल जलाकर उसे बार बार पूछती थी कि उसे फरिश्तों पर विश्वास है या नहीं, और उसे वो मारा भी करती थी। इसी वजह से वो घर छोड़कर वहाँ से भाग गया था। डॉक्टर की बातें सुनकर वो थोड़ा रिलैक्स हो गया था। अब उसके बाद सिगरेट पीते हुए वो मूर्ति की एक आंख पर अपनी सिगरेट रगड़ कर उसे बुझा देता है।
और एक चाबियों का गुच्छा लेकर वो उस लॉक्ड रूम में चाबियों की मदद से उसे खोलने की कोशिश करता है, पर वो दरवाज़ा नहीं खुलता। हम बैकग्राउंड में उसकी माँ की वॉइस सुन पाते हैं, जो कि बताती हैं कि कभी ऐसा वक्त भी था कि तुम मुझ पर भरोसा करते थे, मुझसे प्यार करते थे, पर जब तुम्हें कैंडल्स वाला खेल पसंद नहीं आया तो तुम मुझसे दूर चले गए। उस खेल को तुमने कभी नहीं भूला, इसलिए मेरे पास लौटकर वापस नहीं आए और ना ही मेरे फ्यूनरल पर आए। अब वापस सीन शिफ्ट होकर Leon पर आता है। बारिश रुक चुकी थी तो वो नीचे आता है, जहाँ उसे एक किताब मिलती है, जो कि मरे हुए लोगों से हम कैसे बात करें इस बारे में थी। बुक्स के फोटोज और हेडलाइंस देखने के बाद Leon को अंत में एक टेप मिलता है, जिसे वो बेसमेंट वाले टेप रिकॉर्डर में डालकर सुनता है, जिसमें एक शख्स मुर्दों से बात करने का तरीका बता रहा था, जिससे हम समझ पाते हैं कि मुर्दों से बात करने के लिए कोई खास रिचुअल और बाकी की ताम झाम की जरूरत नहीं होती, क्योंकि आत्माएं हमारे सेंसेस के थ्रू हमसे कम्युनिकेट करती हैं, जिसके लिए हमें एक एकांत जगह पर अपनी आंख बंद करके फोकस और धैर्य बनाए रखना होगा और खुद को अपनी विचारों, भावनाओं, चिंताओं को खुद से दूर करने के बाद खुद को एकदम खाली करना होगा। उस टेप की हर बात को फॉलो करते हुए Leon वहीं सोफे पर लेटकर खुद को आजाद कर रहा था और हम देख पाते हैं कि उसकी आंखें कहीं और खुलती हैं। शायद ये उसी का घर है जब वो अपनी माँ के साथ रहता होगा। अब वो आगे बढ़कर एक कमरे में आता है जहाँ उसे उसकी माँ के होने का एहसास होता है और वो उन्हें गले लगाता है, पर वो गायब हो जाती है। तभी उसके सामने एक पेपर आता है जिस पर लिखा हुआ था कि वो उसे बहुत ज्यादा मिस करती हैं, क्या वो भी उन्हें मिस करता है। तभी टेप खत्म हो जाती है और वो उठकर मूर्ति को देखने लगता है जिसके पीछे उसका नाम लिखा था। वो ध्यान से उस मूर्ति को देखने लगा था कि तभी उस मूर्ति की आंख उसके सामने ही घूम कर उसे देखने लगती है, जिससे वो डर कर उस मूर्ति को जोर से दबा देता है। तो वो मूर्ति खुल जाती है और उसके अंदर से Leon को एक चाबी मिलती है, जिससे वो बंद कमरे को खोलता है तो वो खुल जाता है। अब अंदर आने पर उसे अपनी माँ के कुछ सामानों के साथ एक डायरी मिलती है। इसके लास्ट पेज पर लिखा था कि वो कमरे में आया और सीढ़ियों की तरफ चला गया। Leon भी उस कमरे में बनी एक सीढ़ी को देखकर कैंडल जलाकर नीचे जाता है तो उसे ये जगह देखी देखी महसूस होती है। जब वो गौर से वहाँ की मूर्ति को देखता है तो उसे याद आ जाता है कि इस जगह को उसने टीवी में उस वीडियो में देखा था। तो वो जल्दी से भागकर वापस टीवी ऑन करके उस वीडियो को देखने लगता है, जिसमें उन सब का लीडर उन्हें हाथ उठाकर उस मूर्ति से उन्हें देखने के लिए प्रार्थना करने को बोलता है और लोग जोर जोर से उन्हें देखने के लिए प्रार्थना करने लगते हैं। तभी वो मूर्तियां अचानक अपनी आँख खोल देती हैं, जिस पर Leon को भरोसा नहीं होता, इसलिए वो दोबारा वीडियो देखता है तो सच में उस मूर्ति ने अपनी आँख उनकी प्रार्थनाओं से खोली थी। ये देखकर Leon पहले उस ग्रुप के बारे में ऑनलाइन सर्च करता है, जहां पर उसे उसके फादर का एक वीडियो मिलता है, जिसे देखने पर वो उस वीसीआर सीडी को तोड़ तोड़कर डस्टबिन में फेंकने के बाद दवा खाता है। हम वापस उसकी माँ की आवाज बैकग्राउंड में सुनते हैं जो कि हमें बताती है कि तुम्हें शुरू से ऊपर वाले पर भरोसा नहीं था, क्योंकि तुम ये मानते थे कि हम बस अपने आप पैदा होते हैं और अपने आप मर जाते हैं। तुम्हें आत्माओं पर भरोसा नहीं था, इसलिए उन्होंने कैंडल्स वाला गेम शुरू किया था, जिसमें जब उसने सारे कैंडल्स बुझाए तो वहाँ पर अंधेरे के साथ ठंड और खालीपन आया और जब दोबारा कैंडल्स जलाई तो तुमने मुझ पर इल्जाम लगाया कि मैं तुम्हें मार रही थी, पर असल में वो Leon को उस अंधेरे से बचा रही थी। वापस सीन प्रेजेंट में आता है, जहाँ पर Leon को बाहर किसी चीज के गिरने की आवाज आती है तो वो दरवाजा खोलकर गार्डन में आता है, जहाँ वो कुछ अजीब सी आवाजें सुनकर एक पत्थर उठाकर पेड़ों के बीच में फेंक कर वापस जाने लगता है। तभी उसे किसी औरत की आवाज आती है जो उसे उसके नाम से पुकारती है। तो Leon उस आवाज के पीछे भागकर एक पुल के पास आता है, जिसके सामने उसे एक अजीब सा जानवर दिखता है जो कि उसी की तरफ बढ़ रहा था। तो वो डर के भागते हुए घर में आकर दरवाजा बंद कर लेता है। उसके पीछे वो जानवर भी आकर गेट पीटता है, पर गेट को अच्छे से Leon ने बंद कर रखा था, इसलिए वो अजीब सा क्रिएचर वहाँ से भाग जाता है। अब Leon मेन गेट के पास बीइंग हॉल से बाहर देखने लगता है तो जैसे बाहर कोई रेंगता हुआ दिखता है, उसे लगता है कि कोई घायल है, तो वो गेट खोलकर उसकी मदद करने की सोचता ही है। तभी उसे हॉल के बाहर उस क्रिएचर की आंखें दिखती हैं, जिसे देखकर वो डर जाता है। वो क्रिएचर मेन गेट को पीटने के बाद चला जाता है। जब Leon वापस दोबारा बाहर देखता है तो बाहर उसे बस घास ही दिखती है जो कि हवा से लहरा रही थी। थोड़ा रिलैक्स होने के बाद वो सीसीटीवी कंपनी वालों को कैमरा फुटेज के लिए कॉल करता है ताकि वो घर के बाहर लगे कैमरा से देख सके कि वो उस जानवर को इमेजिन तो नहीं कर रहा। तो कंपनी वाले उसके घर के बाहर ही फुटेज भेजते हैं। थोड़ा वीडियो क्लीन करने पर वो क्रिएचर Leon और कंपनी वाले बंदों को दिखता है। वो कौन सा जानवर है, दोनों इस बात पर बात करते उससे पहले वो कॉल कट होने के साथ फुटेज भी गायब हो जाती है। अब इन सबसे परेशान होकर Leon ऊपर वाले कमरे में अपना फोन चार्ज पे लगाकर अपनी माँ के साथ कमरे में आता है तो उसे कमरे के अंदर किसी का हाथ दिखता है, जिसे देख वो डर कर गेट बंद करके उसे लॉक कर देता है। अपने कमरे में आकर वो डॉक्टर को कॉल करने ही वाला था कि उसे खिड़की के बाहर दो लोग दिखते हैं जो कि उसके ही घर की ओर आ रहे थे, इसलिए वो भागकर नीचे खिड़कियां और मेन गेट को चेक करता है जो कि लॉक थे। अब वो डॉक्टर को कॉल करके अपनी कंडीशन बताता है तो डॉक्टर उसे पुलिस बुलाने को बोलती है, पर Leon मना कर देता है। तो डॉक्टर उसे समझाकर शांत करने लगती है। तब हम देख पाते हैं कि वो जानवर Leon की तरफ बढ़ रहा है, पर डॉक्टर की बातों से Leon शांत होकर आंखें खोलता है तो उसे सामने कुछ नहीं दिखता। डॉक्टर को गुड नाइट बोलकर रिलैक्स होकर वो सोने चला जाता है। रात में हम देख पाते हैं कि वो क्रिएचर उसके बेडरूम में आकर उसे देख रहा है और उसके ऊपर चढ़कर उसके गालों को अपनी जबान से चाट रहा है। तभी अचानक Leon उठकर अपनी उंगलियों से अपने गाल को छूता है तो उसकी उंगलियों पर उस क्रिएचर का सैलवा लग जाता है और जब वो पीछे मुड़ता है तो वो क्रिएचर उसे दिखता है, जिसे देखकर वो डर कर बाथरूम में भागकर खुद को बंद कर लेता है। वो बाथरूम के मिरर में देखता है कि उसके पीठ पर उस जानवर ने हमला किया है और वो बेहोश होकर वहीं पर लेट जाता है। बेहोशी में वो दोबारा उसी घर में उठता है जहां उसे उसकी माँ की आवाज भरोसा करने को बोलती है और वो रियलिटी में होश में आ जाता है। वो अपनी पीठ का घाव देखता है तो वहाँ पर उसे कुछ नहीं दिखता। फिर वो डर कर दरवाजा खोलते हुए कमरे में आता है जहाँ पर कोई नहीं था। अब हम अर्ली मॉर्निंग का सीन देखते हैं जहाँ पर वो अपने ब्रोकर को कॉल करके अब कुछ बेचने को बोलकर अपना सामान लेकर घर से चला जाता है। अंत में हम वापस उसकी माँ की आवाज सुनते हैं जो उसे जाने से मना करती है क्योंकि उन्हें उसे बहुत कुछ एक्सप्लेन करना था। उन्हें उसे समझाना था कि उन्होंने उसके साथ गलत किया। वो लेटर लिखकर उससे माफी भी मांगना चाहती थी पर वो कभी अपने जज्बातों को शब्दों में नहीं उतार पाई। उसने उन्हें अकेला उसी घर में छोड़ दिया, उनसे प्यार करना छोड़ दिया, उनकी कभी उसने परवाह नहीं की और जिससे उन्होंने अपने अकेलेपन की वजह से सुसाइड कर लिया। अकेलेपन ने उसे एक रात में ही हिलाकर रख दिया। तो सोचो उसकी माँ ने सालों तक अकेले कैसे बिताए होंगे। वो क्रिएचर उनका अकेलापन ही था जो उन्हें खाए जा रहा था। लास्ट में हम देखते हैं कि वो घर अभी तक नहीं बिका है और Leon की माँ की आत्मा अभी भी Leon से उम्मीद लगाए बैठी है कि जितना प्यार और मिस वो उसे करती हैं उतना ही उनका बेटा उन्हें करे। सो गाइस, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and tata bye bye.